दोस्तों ये कहानी है एक किडनी चोर की, जो वैसे तो लोगों के सामने बाबा बन के घूमता था। तो ये फर्जी बाबा असल में एक किडनी चोर था जो छोटे बच्चों को पहले पकड़ता था, बाद में उसका किडनी निकलकर कहीं जाके बेचता था। तो एक दिन की बात है, जब ये किडनी चोर बच्चों की तलाश में गांव पे भटक रहे थे, तभी इसके सामने दो बच्चे थे जो अपने घर पर शायद कुछ काम कर रहे थे। तो पहले तो इस किडनी चोर ने उन दोनों बच्चों को हल्की से आवाज़ में बुलाया, लेकिन बच्चे जब उसके पास नहीं गए तो उसने अपने थैले से कुछ खाने का सामान जैसे कोल्ड ड्रिंक्स निकाला और फिर बच्चों की तरफ इशारा किया। तो उन दो बच्चों में से जो छोटा बच्चा था वो लालच में आकर अपने भरे भाई का कहना ना मानकर वो किडनी चोर के पास चला जाता है। तो धीरे धीरे वो किडनी चोर उस छोटे से बच्चे को लेकर कहीं झाड़ी के पीछे चला जाता है। तब भरे भाई को ये समझ में आ गया कि कुछ गलत होने वाला है, तो वो अपने पिता के पास दौड़े चले गए। झाड़ी के पीछे ले जाने के बाद उस किडनी चोर ने अपने कुछ सामान निकाला और उस सामान के जरिए उस छोटे से बच्चे को बेहोश कर दिया। वो बड़ा लड़का अपने बाप के पास जाता है और बाप को सारी चीजें बताता है। उसके बाप भी अपने साथियों को एक एक करके बुलाता है। राजो, टेंगो, कालवा, संडी, सारे साथी इकट्ठे होने के बाद वो हाथों में डंडे, जिसके पास जो भी है वो लेके चल जाता है उस किडनी चोर को पकड़ने। इधर ये किडनी चोर धीरे धीरे वो अपने थैली से हथियार निकलने लगे, जिससे कि वो बच्चे का पेट फाड़ सके और किडनी निकल सके। तो जब वो लोग वहाँ पहुँचते हैं, पहुँचने के बाद देखते हैं किडनी चोर वो बच्चे का पेट फाड़ने ही वाला था। तभी किडनी चोर ने उन लोगों को देख लिया। तो सामने भी लोग थे, पीछे भी डंडे लेके लोग खड़े थे। तो पहले तो उस गरीब बाप ने अपने छोटे से बच्चे को वहाँ से उठाया और जैसे ही किडनी चोर को दबोचने वाला था, पकड़ने वाला था, वो अचानक से गायब हो गया। और ये बात उन लोगों को बिल्कुल भी समझ में नहीं आया कि आखिर वो बाबा गायब कहाँ। वो लोग वहाँ से और उस छोटे से बच्चे को लेकर तुरंत भाग जाते हैं।